दोस्तों, आज हम जो pizza बनाएँगे, इसे हम बिना अवन बनाएँगे और बिना मैदा बनाएँगे तो ये हेल्दी भी रहेगा और सबके लिए बनाने में आसान भी रहेगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं बनाना बहुत ही आसान विधि से whole wheat pizza recipe. तो pizza बनाने के लिए सबसे पहले हम डो लगा करके तैयार करेंगे। तो मिक्सिंग बोल में आधा कप गुनगुना पानी लेंगे, उसी के साथ डेढ़ टीस्पून चीनी और डेढ़ teaspoon dry active yeast add करेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। चीनी मेल्ट हो जाए तब तक हम इसे मिला लेंगे। तो यहाँ पर चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब इसे ढक्कन लगाकर 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ईस्ट अच्छे से एक्टिव हो जाए। तो 15 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि ईस्ट अच्छे से एक्टिव हो गई है। तो उसी के साथ हम दो कप गेहूँ का आटा ऐड करेंगे। आटा हमें वही लेना है जिसकी हम चपाती बनाते हैं। अब उसी के साथ एक tablespoon milk powder add करेंगे, जिससे हमारा pizza का कलर भी अच्छा आएगा और डो में एक अच्छी सी रिचनेस भी देगा। एक टेबलस्पून बारीक वाली सूजी ऐड करेंगे, जिससे हमारा pizza क्रिस्प और जालीदार बनेगा। डेढ़ टीस्पून जितना ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा करके गुनगुना पानी ऐड करते जाएँगे और नर्म और चिकना डो लगा करके तैयार करेंगे। अब यहाँ पर मैं pizza मसाला ऐड करना भूल गई थी तो एक टेबलस्पून pizza मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास pizza मसाला नहीं है तो आप यहाँ पर स्वादानुसार नमक ऐड कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर pizza मसाले में नमक होता है तो मैंने यहाँ पर डो में अलग से नमक ऐड नहीं किया है, क्योंकि ऊपर सॉस भी आएगा, चीज़ भी आएगा तो एक्स्ट्रा नमक ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर हमने नर्म और चिकना डो लगा करके तैयार कर लिया है। एक टीस्पून जितना तेल भी ऐड करेंगे और थोड़ा सा इसे मसल लेंगे। तो यहाँ पर हमारा डो रेडी है। तो अब मैं जिस तरह से दिखा रही हूँ, उसी तरह से हम गोला बना करके तैयार करेंगे और इसे बॉल में रख देंगे और ऊपर थोड़ा सा पानी स्प्रेड करेंगे। तो डो लगाने के लिए हमने डेढ़ कप पानी का यूज़ किया है, जिसमें से थोड़ा सा पानी बच गया है। अब इसे ढक्कन लगाकर एक से डेढ़ घंटे के लिए रख देंगे ताकि डो अच्छे से फूल करके डबल हो जाए। तो डेढ़ घंटे के बाद आप देख सकते हो कि डो अच्छे से फूल गया है। तो ऊपर थोड़ा सा गेहूँ का आटा छिड़केंगे और इसे थोड़ा सा मसल लेंगे। तो दो से तीन टेबलस्पून जितना गेहूँ का आटा हम यूज़ करेंगे और थोड़ा सा मसल लेंगे, ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं है। अब एक टीस्पून जितना ऑलिव ऑयल ऐड करेंगे और थोड़ा सा मसल लेंगे। तो यहाँ पर हमारा pizza बनाने के लिए डो रेडी है, जिसे हम दो भाग में डिवाइड करेंगे। तो मेरा एक pizza टिन है, वो 12 इंच का है और एक 9 इंच का है। तो मैंने यहाँ पर जो डो डिवाइड किया है, वो भी दो साइज़ में डिवाइड किया है। एक थोड़ा सा ज़्यादा रखा है, एक थोड़ा सा कम रखा है। तो यहाँ पर हमारा डो रेडी है। अब pizza बेक करने के लिए मैंने यहाँ पर ओडी इको बेक कुकिंग और बेकिंग पेपर लिया है, जिसका हम बेकिंग के अलावा कुकिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये अनब्लीच्ड और क्लोरीन फ्री है तो हम इसका बिना टेंशन यूज़ कर सकते हैं।
और ये हेज़ल फ्री और कन्वीनियंट है, जिसका हम रीयूज़ भी कर सकते हैं। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहे तो आसानी से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हो। तो ओडी इको बैग पेपर को कट करके मैंने टिन की साइज़ में कट कर लिया है, जिसे मैंने टिन में अरेंज कर लिया है। अब जहाँ पर pizza को बेलना है, वहाँ पर थोड़ा सा मकई का आटा स्प्रिंकल करेंगे और pizza बेस बेल करके तैयार करेंगे। pizza बेस को हमें ना ज़्यादा मोटा, ना ज़्यादा पतला रखना है। जिस तरह से हम भाखरी बनाते हैं, उतना ही हम मोटा बेल करके तैयार करेंगे। तो हमने यहाँ पर pizza बेस को बेल लिया है, जिसे हम इकोबेक पेपर लगाए हुए टिन में अरेंज करेंगे और साइड्स को इस तरह से फोल्ड करेंगे ताकि pizza बनने के बाद pizza बहुत ही अच्छे से दिखेगा। और फोक से प्रिक करेंगे ताकि pizza बेक होते समय फूले ना। तो यहाँ पर हमारा बेस रेडी है तो इसे हम आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो एक साफ़ कपड़ा ढककर हम इसे रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा फूल जाए। तो आधे घंटे के बाद आप देख सकते हो कि हमारा बेस थोड़ा सा फूल गया है। तो पूरे pizza बेस पर हम बटर स्प्रेड करेंगे। तो बटर रूम टेम्परेचर वाला होना चाहिए ताकि हम आसानी से स्प्रेड कर सकें और होममेड pizza सॉस स्प्रेड करेंगे। pizza सॉस की रेसिपी के लिए आप मेरा फ्रोज़न pizza की रेसिपी देख सकते हो। अब मैंने यहाँ पर पास्ता चीज़ लिया है, जिसमें चेडर चीज़ होता है तो ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो सबसे पहले हम पास्ता चीज़ ऐड करेंगे और थोड़ा सा प्रोसेस चीज़ भी ऐड करेंगे ताकि चीज़ खाने में थोड़ा सा क्रीमी लगे। अब टॉपिंग आप अपने हिसाब से कर सकते हो। मैंने यहाँ पर कैप्सिकम, टमाटर और उबले हुए स्वीट कॉर्न का टॉपिंग किया है। आप चाहे तो प्याज, पनीर, ब्रोकली, बेबी कॉर्न उन सब का भी यूज़ कर सकते हो। ऑलिव्स और एलेपिनो से गार्निश करेंगे और इटालियन सीजनिंग स्प्रिंकल करेंगे और सबसे आखिर में थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमारा pizza बेक होने के लिए रेडी है। तो इस pizza को हम प्रीहीटेड कढ़ाई में 40 मिनट के लिए बेक करेंगे। तो पहले हम 5 मिनट के लिए तेज़ आंच पर बेक करेंगे और 35 मिनट के लिए इसे मध्यम आंच पर बेक करेंगे और सबसे छोटे वाले बर्नर पर हम इसे बेक करने के लिए रखेंगे। तो 40 मिनट के बाद आप देख सकते हो कि हमारा pizza अच्छे से बेक हो गया है। तो इसे हम कढ़ाई से निकाल लेंगे। देखकर ही लगता है ना दोस्तों कि हमारा pizza बहुत ही अच्छा बना है। सच में दोस्तों इस तरह से बनाए गए pizza बाज़ार से भी अच्छे बनते हैं और pizza को हम कट करके भी देख लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा pizza नीचे से भी बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है। तो कढ़ाई में भी हम बहुत ही अच्छे से pizza बना सकते हैं। तो इस आसान सी रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक आपने Dharmis Kitchen को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिएगा ताकि ऐसी ही आसान सी रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को LIKE, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैं धर्मी फिर मिलूंगी ऐसी ही आसान सी रेसिपी के साथ।